चलिए तो अब हम बात करते हैं लाइन सिग्मेंट नंबर ओफ लाइन सिग्मेंट की बात करेंगे कि किसी फिगर में अगर हमें किसी फिगर से नंबर ओफ लाइन सिग्मेंट को काउंट करना हो तो कैसे काउंट करेंगे सिंप्ली सपोस्ट करो कि एक फिगर हमने लिया यहां से ठीक है एक फिगर ले रहा हूं इसका नाम मैं रख दे रहा हूं ठीक है अब हमें बताना है कि इस फिगर में टोटल कितने लाइन सिग्मेंट है आप लोगो समझने के लिए मैं लाइन वाड उज़ कर रहा हूं टोटल कितने लाइन से यह बना हुआ है ठीक है तो आप देखें आपे सिंप्ली एक पहला लाइन यह हो गया आपका दोसरा यह ठीक है और तीसरा यह हो जाएगा और चौथा यह हो जाएगा ठीक है आप देख रहे हो कि इस फिगर में टोटल फोर लाइन सिग्मेंट है कितने हैं टोटल फोर लाइन सिग्मेंट है हमें बस किसी भी फिगर को देख कर बताने है कि उस फिगर में टोटल लाइन सिग्मेंट कितन बात आ रहे है कि इस फिगर के टोटल लाइन सिग्मेंट 4 है तो इन चारों के नाम लिखना आप ओ ठीक है तो लिखना चले लिखते हैं आम लोग सपोस्ट करों कि यह आपका फिगर था ठीक है यह आपका फिगर था नो यह आपका figure ठीक है A B C and D अब इसमें जितने भी line segment है total किने line segment है 4 line segment है ठीक है तो इन 4 line segment के name आपको write करने है पहला line segment 2, 3 और 4 तो name write करना है start करते हैं देखें पहला line segment line segment का मतलब है कि एक point से start हो और दूसरे point पे जाके end कर जाए तो पहला line segment आपका क्या हो जाएगा A, B होगा first line segment आपका क्या होगा A, B second line segment क्या होगा second line segment आपका B से लेकर C तक है B से C तक है तो second line segment आपका क्या हो जाएगा B, C हो जाएगा third line segment आपका कहा से कहा था तक है C से लेकर D तक है यानि कि C D हो गया 3rd line segment 3rd line segment आपका क्या हो जागा C D ठीक है and last आपका D से लेकर A तक का 4th line segment है यह आपको दिख रहा होगा यह 4th line segment है तो 4th आपका जो line segment हो जाएगा वो हो जाएगा आपका D A या A D दोनों बोल सकते हैं तो इस तरह करके हम किसी भी figure से number of line segment को count कर सकते हैं और उनके name को right कर सकते हैं चलिए दूसरा example देखते हैं suppose करो कि मैंने एक figure लिया यहाँ पे ठीक है triangle से पर हमने एक figure लिया इसका name रख देते हैं लोग XYZ आप लोग के लिए ठीक है XYZ अब हमें बताने हैं कि total इस figure में कितने line segment है total हमें line segment count करना है कि total line segment कितने है तो आप देखिए यहाँ पे पहला line segment यह हो गया दोसरा यह है तीसरा यह है ठीक है अब इन तिनों के line segment के name write करना है simply क्या write करेंगे पहला line segment आपका XY हो रहा है दिख रहा होगा पहला यह line segment होगा ना यहां से X से start होगा और Y तक का distance होगा तो पहला line segment आपका होगा XY दूसरा line segment क्या होगा आपका YZ दूसरा line segment क्या हो जागा YZ हो जाएगा और तीसरा line जो होगा आपका वो हो जाएगा ZX दिख रहा होगा आपको यह ZX है तो इसको हम लोग ZX write कर देंगे ठीक है इस तरह करके हम किसी भी figure से number of line segment को और उसके name को write down करेंगे अब हम एक 3D figure लेते हैं कौन सा figure 3D suppose करो कि यह आपका है एक 3D figure ठीक है मैंने एक 3D figure draw किया यहाँ पे यह आपका एक 3D figure ठीक है अब इसमें बताने हैं कि total कितने line है आप देखिए हमें रहां से suppose करो कि इसमें number of line segment को count करना है तो पहला line आपका है यह हो जाएगा ठीक है दोसरा यह है तीसरा यह है चौथा यह तो चार तो उपर है आपका और चार नीचे भी है नीचे दियान दीजिए यहाँ पे एक दो तीन और चार कितने हो गए चार उपर और चार चार ठे उपर है और चार आपका नीचे हो रहा है और चार sides में भी है तकि एक दिख रहा है ना आपको चलिए मैं दिखा रहा हूँ आप लोगो चार जो है आपका sides चार लाइन सिग्मेंट और बगल में भी है आपको उसको देख लीजिए यहां से ठीक है यह पहला हो गया दूसरा दीसरा और चौथा तो कितने हो गया है चार बगल में हो गया है तो टोटल लाइन सिग्मेंट कितने हो गया है 4 प्लस 4 प्लस 4 कितने हो गया है 12 हो जाएंगे यानि कि इस पूरे 3D फिगर में टोटल आपके 12 लाइन सिग्मेंट है 12 लाइन सिग्मेंट हो रहे है तो इस तरह करके आप किसी भी फिगर से total line segment को count कर लेंगे और उनके name भी right कर लेंगे, I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है?